तो ये ध्यान देना पड़ेगा, आजकल ये बहुत ही ख़तरनाक बीमारी है, इंसेक्ट है ये भी। और ये देखिए किस तरह से ये बिल्कुल ग्रीन सा दिखता है। और यहाँ देखिए, देखिए हमारे ऑर्चर्ड की अपडेट है ये आज की। आज हम बगीचे में आए हैं तो आज हम थोड़ा देखने आए कि हमने अभी जो पेटल फॉल पे स्प्रे करा था तो हम powdery mildue फिर से चेक करने आए हैं। और इस बीच में हमें पता है एक तो ग्रीन रोज़ी एफिड आता है और दूसरा ये जो sundi होती है, ये जो कीड़ा है रेंगने वाला, ये बिल्कुल आपका जो है बिल्कुल ग्रीन कलर का है और पता भी नहीं लगेगा किस तरह का। और इसको कैसे आप देखेंगे, ये देखिए इस तरीके से जो है ये फ्रूट में जो है छेद कर रहा है, ये देखिए। तो आपने इसको एग्जामिन करना है, बगीचे में जाना है और देखना है कि बहुत ज़्यादा फ्रूट ना खाए। अगर आपको लग रहा है बीस से पच्चीस परसेंट लगभग, अगर twenty two twenty five percent अगर ये इफेक्ट कर रहा है तो ही इंसेक्टिसाइड की स्प्रे करें। अदरवाइज़ अगर एक परसेंट है तो कोई इतना फ़र्क नहीं पड़ता है, बट फिर भी नुकसान करता है ये भी। और ये हर साल इसी स्टेज पे आता है पेटल फॉल के बाद, जो कि मुझे अभी दिख रहा है, जो हर साल हम देख रहे हैं, एक ग्रीन रोज़ी एफिड और एक ये जो sundi आती है। ये आप स्पॉट एप्लीकेशन भी कर सकते हैं मेलाथियन की वन एम एल पर लीटर इसके लिए, अगर बहुत ज़्यादा आपका क्या बोलते हैं ये इफ़ेक्ट करता है। वैसे अभी हमें देखना है, अभी पूरे ऑर्चर्ड में देखेंगे हम कि कितना इफ़ेक्ट कर रहा है, कितना परसेंट है। फिर परसेंटेज के हिसाब से हम देखेंगे कि भाई अगर बहुत ज़्यादा लग रहा है हमें तो हम फिर इंसेक्टिसाइड की स्पॉट एप्लीकेशन भी करेंगे जहाँ जहाँ हमें दिखेगा ये। तो ये है स्थिति। बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ चुकी है, ये देखिए हंड्रेड परसेंट हमारा जो फ्रूट इसमें सेट हुआ था, अभी ये देखिए पीला पड़ रहा है, ये देखिए इस लाल हो रही है इसकी डंडियाँ, ये देखिए इस तरीके से। ये देखिए कितना अच्छा फ्रूट सेट हुआ था और इसकी डंडियाँ जो है लाल और पीली पड़ रही है और फ्रूट जो है काफ़ी ड्रॉप हो रहा है अब इस स्टेज पे। और जो है बारिश की काफ़ी ज़रूरत है अभी इस टाइम पे, ये देखिए। और ये सेट हुआ हुआ फ्रूट था, काफ़ी अच्छी सेटिंग थी इसमें, ये देखिए ये भी लगभग, ये देखिए ये सब ड्रॉप होना है, ये देखिए इसमें काफ़ी अच्छी सेटिंग हुई थी, ऑल ओवर पूरे फ्रूट में सेटिंग हुई थी, पूरे हर बीमे पे सेटिंग हुई थी इसमें।
हाथ दिखाओ तो।
ये देखिए ये जो है गर्मी का प्रकोप जिस तरीके से दिख रहा है, आ, इस साल जो है धूप बहुत ही ज़्यादा पड़ रही है, बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है। तो आ, लोग जो है ये भी पूछ रहे हैं कि पेटल फॉल पे क्या स्प्रे करनी चाहिए इस टाइम पे, बिकॉज़ पेटल फॉल की स्प्रे बहुत ज़रूरी हो जाती है इस टाइम पे, because जो कि हम मार चुके हैं इस बगीचे में। तो पेटल फॉल लोग, कुछ लोग बोल रहे हैं कि गर्मी बहुत हो गई है तो स्प्रे नहीं करनी है या कुछ भी है, बट ऐसा कुछ नहीं है। आ, हर साल लास्ट ईयर भी इसी तरीके से आ, कुछ टाइम के लिए जो है गर्मी पड़ी थी, बट स्प्रे करना भी ज़रूरी है बिकॉज़ आपको मैंने दिखाया जैसे कि sundi है या फिर powdery mildue जो बहुत ही आ, आ, जो ख़तरनाक हो सकता है अभी इस टाइम पे, जो कि आपकी मेन ग्रोथ को खा लेता है, टिप पे लगता है काफ़ी, और गालाज में और पॉलिनाइज़र में ज़्यादा लगता है। तो उसकी रोकथाम के लिए पेटल फॉल पे आपको <clears throat> एक सिस्टमेटिक फंजीसाइड ज़रूर करनी पड़ेगी। और अभी इस टाइम पे जो है सेल डिवीजन का टाइम है पेटल फॉल के लगभग 20 से 25 दिन तक जो है आपका सेल डिवीजन होता है। तो उसके लिए आपको जो है फॉलियर एप्लीकेशन देना ही पड़ेगा Nitrogen का और प्लस Calcium का। तो वो बहुत ही ज़रूरी हो जाता है because आपका नीचे से अपटेक नहीं हो रहा है because आपका जो है थोड़ा सूखा पड़ चुका है और नमी भी अब लगभग जा चुकी है। तो आपको फॉलियर एप्लीकेशन करना पड़ेगा और आपको फंजीसाइड जो है काफ़ी हार्ड फंजीसाइड कोई ऐसी यूज़ नहीं करनी है, आपको सिंपल सी फंजीसाइड यूज़ करनी है सिस्टमेटिक जो कि आपके powdery mildue को ख़त्म करे उसके लिए और कोर रॉट के लिए। तो आप इस टाइम पे जो है फंजीसाइड सिस्टमेटिक में आप कुछ भी कर सकते हैं, जैसे Bavestin हो गया, roko हो गया, या फिर आप माइक्लोबुटानिल जो कि index के नाम से भी आता है उसको भी कर सकते हैं आप इस टाइम पे। और लो कंटाफ भी यूज़ करते हैं या और भी कंपनीज़ के आते हैं प्रोडक्ट्स, तो आप उनको यूज़ कर सकते हैं। बाकी जो आई इसकी डोजेज है अलग अलग जो प्रोडक्ट्स है उसकी आप डोजेज जो है उसमें पैकेट में लिखी होती है कि कितनी डालनी है, तो आप उसमें देख सकते हैं। बाकी हमने roko किया है जो कि हंड्रेड ग्राम पर ड्रम हमने डाला है और साथ में हमने Calcium यूज़ किया है कैलीटेक का, जो कि डेढ़ सौ एम एल, डेढ़ सौ से दो सौ एम एल पर ड्रम हमने डाला है वो। और साथ ही साथ मैंने Nitrogen की बात की तो Nitrogen का जो है आप यूरिया भी डाल सकते हैं Nitrogen के लिए डेढ़ से दो किलो पर ड्रम। और हमने जो डाला है, हमने फिर से जो है हमने बारह इक्यासठ यूज़ किया है और हमारे पास एक और प्रोडक्ट प्रोडक्ट था तो हमने वो भी यूज़ किया है जिसमें Nitrogen था और बोरॉन था, एक दो चीज़ें और भी थी, तो आप माइक्रो न्यूट्रिएंट भी यूज़ कर कर सकते हैं। और बोरॉन जो है बहुत ही ज़रूरी है, बोरॉन आपने हर स्प्रे में यूज़ करना है। और बोरॉन की क्वांटिटी आप कम कर सकते हैं इस टाइम पे, because अगर आप कैलीटेक डाल रहे हैं या Calcium डाल रहे हैं उसमें अगर बोरॉन की मात्रा है तो आप जो है ढाई सौ ग्राम की जगह आप डेढ़ सौ ग्राम भी आप एक ड्रम में यूज़ कर सकते हैं बोरॉन को। तो ये जो है पेटल फॉल की जो स्प्रेज है ये इस तरह से है। और बाकी आपको कोई क्वेश्चन पूछना होगा तो आप कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं। बाकी ये हमारी Orchard Update थी और साथ में हम और भी दिखाएंगे आपको कुछ चीज़ें। ये देखिए यहाँ पे ना, ये देखिए 6000ft पे हमारा जो है आप साइज़ देख देख सकते हैं इस टाइम पे। और हमने पेटल फॉल की स्प्रे कर चुके हैं हम इसमें, ये देखिए। तो ये फ्रूट सेट हुआ है इसमें, ये देखिए फ्रूट सेट ये हुआ है, बट इसमें पाँच के पाँच दाने टिके थे, बट अब जो है कुछ हमने थिनिंग भी करी है, कुछ ऐसे भी छूट रहे हैं जो हमने चार चार रखे हैं। ये देखिए, ये देखिए। तो इस बार जो है लो हाइट में जिसके पास पॉलिनेशन है उसके पास सेटिंग ठीक हुआ है। ये देखिए अब इस टाइम पे ये स्टेज है, ये देखिए।
ये स्टेज है, ये रेड ब्लॉक्स हैं। ये देखिए कुछ हमने थिनिंग की है, कुछ हमने इस बार थिनिंग नहीं की है, बिकॉज़ थिनिंग करके कोई फ़ायदा नहीं है, बिकॉज़ वैसे ही फ्रूट ड्रॉप हो रहा है, तो थिनिंग करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी पेटल फॉल की स्प्रे आप कर सकते हैं इस टाइम पे, जो कि Calcium और Nitrogen बहुत ज़रूरी है Cell Devision के लिए। तो बिकॉज़ नीचे से अपटेक नहीं हो रहा है तो हम क्या सोच रहे हैं कि ऊपर से करें, तो वो सारी चीज़ें हैं इस तरीके से। ये किंग रॉट है, आप देख सकते हैं इस टाइम पे 111 पे है ये किंग रॉट, इस टाइम पे इतना पहुंच चुका है। इसकी कुछ थिनिंग भी की थी ना, ऑल ओवर लगा है, ऊपर से नीचे तक लगा है। बाकी कुछ हमने बैंडिंग भी कर ली है,
टूथपिक बेंडिंग,
टूथपिक बैंडिंग भी कर ली है हमने कुछ,
ये आप देख सकते हो।
जो कि अभी भी हम टूथपिक बैंडिंग करने आए हैं। हम देख रहे हैं फैदर जैसे जैसे निकल रहे हैं तो टूथपिक बैंडिंग हम टूथपिक साथ में लेके चलते हैं। ये देखिए इस तरीके से लगभग जब ये इतनी हो जाती है ना 4-5 इंच, तो हम जो है इसको बैंड कर लेते हैं। उसी का रिजल्ट है ये सारा, ये वाला, इसमें स्पर फॉर्मेशन अच्छी हो रही है। और ये एक साल का लास्ट ईयर का ग्राफ्ट है ये, लास्ट ईयर। तो आप सोचेंगे कि भाई लास्ट ईयर का ग्राफ्ट है, काफ़ी अच्छी हाइट जा चुकी है, लगभग 5-7 तो मेरी हाइट है, लगभग 6 फुट से काटा है हमने। लास्ट ईयर 8 फुट ग्रोथ थी इसकी। और इसमें फैदरिंग देखो कितनी अच्छी हुई है। लास्ट ईयर ही जो है इसमें 1 2 3 4 5 6 फैदर निकल गए थे लास्ट ईयर। इस साल इसमें जो है 8-10 फैदर और निकल रहे हैं, नॉचिंग की और नेचुरली भी निकल रहे हैं। ये देखो नॉचिंग के रिजल्ट यहाँ देखो, ये देखो कितना अच्छा फैदर निकला है। नॉचिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट.
ये नॉचिंग का रिजल्ट है ना।
हाँ, ये नॉचिंग का रिजल्ट है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपका नॉचिंग। ये देखिए लगभग ऑल ओवर सारे में जो है नॉचिंग हमारी कामयाब हुई है। ये देखिए कितनी अच्छी, कितना अच्छा फ़ायदा निकला है। नॉचिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. और भी है, सारी नॉचिंग से ही निकली है लगभग टहनियाँ। ये देखिए ये वाली भी जो बेंड की है हमने, ये देखिए ये भी नॉचिंग से निकली है। तो ऑल ओवर हमने नॉचिंग जो है हमारी सक्सेस है और हमने बेंड भी कर ली है। ये देखिए कोई ऐसा नहीं है, हैक्सा से की है। ये देखिए पूरा इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट है। इस टाइम जो है ये, ये काम आप कर सकते हैं। और सूखा पड़ चुका है तो बहुत डर लग रहा है अब कि जो फ्रूट सेट हुआ है सारा नीचे ना आ जाए, बाकी भगवान भरोसे।
हम्म।
तो हम बेंडिंग तो कर लें, कम से कम अपना काम कर लें हम। इस तरीके से आपने डरना नहीं है।
जैसे ही चार पाँच इंच होती है आपकी, आपने बढ़िया इसको हॉरिजॉन्टल ले जाना है बिकॉज़ बाद में ये ऊपर ही ग्रो करती है। इसका क्रॉच एंगल जो है आपने वाइड करना है, जैसे ये किया हमने, देखिए। और डी शूटिंग का फ़ायदा देखिए, जो हमने डी शूटिंग की थी यहाँ से, उससे देखिए ऊपर की जो ग्रोथ है, नीचे कॉम्पिटिटर हमने हटा दिए थे तो कोई कॉम्पिटिटर नहीं है। और बहुत अच्छा चला है ये, बहुत ही ज़बरदस्त चला है। फ्रेंड्स इस तरह से आप ये भी देख सकते हैं अभी अपने ऑर्चर्ड में, मैक्सिमम सबके ऑर्चर्ड में मैं तीन साल से देख रहा हूँ, उससे पहले नहीं आता था ये। ये भी एफिड है, ब्लैक एफिड बोलते हैं कुछ लोग, कुछ लोग ग्रीन रोज़ी एफिड बोलते हैं, तो ये एफिड है। तो ये भी काफ़ी इस टाइम देखने को मिलेगा आपको। तो ये ऑल ओवर लगभग पूरे ऑर्चर्ड में शायद मेरे को लगता है तीन से चार परसेंट ही होगा कहीं कहीं किसी किसी टहनी में। तो आपने क्या करना है, जो इंसेक्टिसाइड है पूरा नहीं डालना है, मतलब पूरे पेड़ में नहीं डालना है, आपने स्पॉट एप्लीकेशन करनी है, छोटा पिट्ठू मशीन ला के आपने मेलाथियन इसमें भी यूज़ करना है बिकॉज वो लाइट इंसेक्टिसाइड है, वन एम एल पर लीटर डालना है वो आपने, और इस पर काम करेगा वो काफ़ी अच्छा। आपने पूरा इंसेक्टिसाइड नहीं डालना है पूरे पेड़ में, अदरवाइज़ वो हार्मफुल हो सकता है आपके लिए। तो ये चीज़ बहुत ज़रूरी है और आप इसको इसको भी देखें, ये देखिए इस तरीके से आप देख सकते हैं आजकल आपके ऑर्चर्ड में ये ज़रूर देखने को मिलेगा।
तो दोस्तों, आप सभी को ये वीडियो कैसी लगी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन को प्रेस कर दें और इसी तरह मुझे सपोर्ट करते रहें। Thank you.